दोस्तों, आजकल सभी लोग PhonePe का इस्तेमाल ज़रूर करते हैं, आप भी PhonePe का इस्तेमाल ज़रूर करते होंगे। तो PhonePe के तरफ से नया अपडेट जारी किया गया है। तो आज की इस वीडियो में आपको हम PhonePe के तरफ से जो नया अपडेट जारी किया गया है इसके बारे में डिटेल में बताने वाले हैं। आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, साथ ही लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, आप सबसे पहले PhonePe ऐप को अपडेट कर लीजिए। हमने अपडेट कर लिया है, चलिए ओपन कर लेते हैं। दोस्तों, PhonePe ऐप को ओपन करने के बाद आप लोग यहां पर किसी को भी मोबाइल नंबर के माध्यम से पैसा भेजते होंगे, मोबाइल नंबर के माध्यम से पैसा ट्रांसफ़र करते होंगे। तो मोबाइल नंबर के माध्यम से पैसा ट्रांसफ़र करने के लिए आप लोग, तो हम यहाँ पर टू मोबाइल नंबर पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर जिसको भी आपने पैसा ट्रांसफ़र किया है यहाँ पर उसका डिटेल्स शो करता है। तो जिसको भी आप पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उसका मोबाइल नंबर या फिर नेम यहाँ पर फिलअप करेंगे, या फिर आप यहाँ पर प्लस पे क्लिक करके भी पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर प्लस पे क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर जिसका भी मोबाइल नंबर आप फ़ोन बुक में सेव करके रखे हैं यहाँ पर उसका नाम शो करता है। इसके अलावा जो व्यक्ति PhonePe चलाता है यहाँ पर नाम के आगे में PhonePe का आइकॉन शो करता है। तो आप यहां से जिसको भी पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं आप यहां से उसका नाम सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहां पर न्यू मोबाइल नंबर पे क्लिक करके डायरेक्ट मोबाइल नंबर फिलअप करके भी पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। चलिए हम यहां पर मोबाइल नंबर सेलेक्ट कर लेते हैं। यहां पर मोबाइल नंबर सेलेक्ट करने के बाद यहां पर देखिए पैसा ट्रांसफ़र करने के लिए आ गया है। तो PhonePe के तरफ से जो नया अपडेट जारी किया गया है, अब आप लोग किसी को भी इमेज शेयर कर सकते हैं, यानी कि फ़ोटो शेयर कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए फ़ोटो का आइकॉन बना हुआ है, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिए गैलरी या फिर कैमरा या फ़ोटो। चलिए हम गैलरी सेलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ से आप अलाउ कर देंगे। अब यहाँ से आप कोई भी इमेज सेलेक्ट करके शेयर कर सकते हैं जिसको भी आप शेयर करना चाहते हैं। जैसे कि मान लीजिए हम यह फ़ोटो शेयर करना चाहते हैं तो हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं इमेज आ चुका है। इसके बाद आप शेयर पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं यह शेयर हो चुका है। तो इस तरीक़ा से आप लोग यहाँ पर PhonePe के माध्यम से कोई भी फ़ोटो शेयर कर सकते हैं। इसके बाद जो यहाँ पर दूसरा अपडेट जारी किया गया है, यहाँ पर देखिए प्लस का आइकॉन दिया गया है, आप प्लस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं शेयर करने के लिए आ गया है। तो आप यहाँ से कॉन्टैक्ट को शेयर कर सकते हैं, या फिर आप यूपीआई आईडी शेयर करना चाहते हैं तो आप यूपीआई आईडी को सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर आपको यूपीआई आईडी शो करेगा। तो जो भी यूपीआई आईडी आपका पहले से PhonePe ऐप में सेव है यहाँ पर वह शो करता है। तो आप यहाँ पर जो भी यूपीआई आईडी को शेयर करना चाहते हैं आप यहाँ से सेलेक्ट करके शेयर कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमें यह U P I D share करना है तो हम यहाँ से इसको सेलेक्ट करेंगे। यह देख सकते हैं अब यह U P I D share हो चुका है, तो आप यहाँ से U P I D share कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पर कोई नया U P I D share करना चाहते हैं तो आप प्लस पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर U P I D पे क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ से आप प्लस पे क्लिक करेंगे। अब जो भी आप U P I D share करना चाहते हैं आप यहाँ पर वह U P I D fill up करेंगे। जैसे कि हम यहाँ पर फिलअप करते हैं। यहाँ पर U P I D fill up करने के बाद आप वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं यह वेरीफाई हो चुका है। इसके बाद आप सेव पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों जैसे ही आप सेव पे क्लिक करते हैं यहाँ पर देख सकते हैं यह U P I D share हो चुका है। तो इस तरीका से आप यहाँ पर कोई भी U P I D share कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे। इसके अलावा आप लोग यहाँ पर किसी को भी बैंक अकाउंट डिटेल भी शेयर कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे अदर अकाउंट्स पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए जो भी आपका अकाउंट नंबर PhonePe में सेव है यहाँ पर वह शो करता है, तो आप यहाँ से वह अकाउंट को सेलेक्ट कर लेंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं यह अकाउंट नंबर शेयर हो चुका है जिसको आपने शेयर किया है। तो अब यहाँ पर देख सकते हैं PhonePe एक चैट की तरह काम कर रहा है। अब आप लोग यहाँ पर फोटो, कॉन्टैक्ट, यूपीआई आईडी या फिर बैंक अकाउंट नंबर शेयर कर सकते हैं जिसको भी आप शेयर करना चाहते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो PhonePe के तरफ से अपडेट जारी किया गया है, अब आप यहाँ पर किसी को भी मोबाइल नंबर के माध्यम से पैसा ट्रांसफ़र करते हैं, जैसे कि आपको हम यहाँ पर पैसा ट्रांसफ़र करके दिखाते हैं, तो हम यहाँ पर अमाउंट फिलअप कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए यूपीआई पिन फिलअप करने के लिए आ गया है। चलिए हम यूपीआई पिन फिलअप कर लेते हैं। अब दोस्तों देख सकते हैं यह पेमेंट हो चुका है, तो यह पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा। आप यहाँ पर व्यू डिटेल्स पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ पर व्यू डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीका से नजर आएगा। आप यहाँ पर शेयर रिसिप्ट पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से यह ट्रांजैक्शन डिटेल को शेयर कर सकते हैं। चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं। दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर देखिए शेयर करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर PhonePe के माध्यम से यह ट्रांजैक्शन डिटेल को शेयर कर सकते हैं। पहले यह ऑप्शन दिया हुआ नहीं था। जैसे कि हमने जिसको भी पैसा ट्रांसफ़र किया है उसको हम ट्रांजैक्शन डिटेल शेयर करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद आप यहाँ से कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर शेयर पे क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं यह ट्रांजैक्शन डिटेल शेयर हो चुका है। तो इस तरीका से अब आप लोग PhonePe के माध्यम से ही ट्रांजैक्शन डिटेल भी शेयर कर पाएंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर PhonePe की तरफ से जो नया अपडेट जारी किया गया है, अब आप किसी को भी पैसा ट्रांसफ़र करेंगे, जैसे कि हम यहाँ पर दस रुपये ट्रांसफ़र करते हैं। यहाँ पर अमाउंट फिलअप करने के बाद अमाउंट के सामने में देखिए यहाँ पर मैजिक का आइकॉन बना हुआ है, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आप लोग अमाउंट के साथ साथ यह बैकग्राउंड भी सेंड कर सकते हैं जो यहाँ पर नज़र आता है। जैसे कि मान लीजिए हम इसको सेलेक्ट करते हैं। अब यहाँ पर जिसको भी आप पैसा ट्रांसफ़र कर रहे हैं उसके मोबाइल पर अमाउंट के साथ साथ यह बैकग्राउंड भी रिसीव होगा।
तो इस तरीका से उसके मोबाइल पर यह शो करेगा। चलिए इसके बाद पे पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आप अपना यूपीआई पिन फिलअप कर लेंगे। आप देख सकते हैं यह पेमेंट हो चुका है। यहाँ से डन पे क्लिक करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर जिसको भी हमने पैसा ट्रांसफ़र किया है उसके मोबाइल पर अमाउंट के साथ साथ इस तरह का बैकग्राउंड भी रिसीव होगा। तो यह PhonePe की तरफ से नया अपडेट जारी किया गया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर PhonePe की तरफ से जो नया अपडेट जारी किया गया है, अब आप यहाँ पर रिमाइंडर सेट कर सकते हैं। आपको यदि याद नहीं रहता है कि हमें कब किसको पैसा ट्रांसफ़र करना है, किस डेट में पैसा ट्रांसफ़र करना है, तो आप यहाँ पर रिमाइंडर सेट कर सकते हैं। काफ़ी बार ऐसा होता है कि आप किसी कारण से भूल जाते हैं कि हमें कब किसको कितना रुपए पैसा ट्रांसफ़र करना है, तो आप यहाँ पर रिमाइंडर सेट कर सकते हैं। तो जो भी व्यक्ति का आप रिमाइंडर सेट करना चाहते हैं, आप यहाँ पर आप यहाँ से वह मोबाइल नंबर को सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए हम सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर मोबाइल नंबर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देखिए ऊपर में है थ्री डॉट, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है मैनेज रिमाइंडर्स, आप इस पर क्लिक कर लीजिए। इसके बाद अब यहाँ पर देख सकते हैं नीचे में आ गया है ऐड रिमाइंडर, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आपको कितना रुपए इस व्यक्ति को ट्रांसफ़र करना है तो आप यहाँ पर वह अमाउंट फिलअप करेंगे। जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ पर दस रुपये ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो हमने दस टाइप कर लिया है। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है फ्रीक्वेंसी, तो यहाँ पर देखिए मंथली बाय डिफ़ॉल्ट सेट किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पर है quarterly, half yearly, yearly, daily और वीकली। तो आप यहाँ पर अपने मर्जी से सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए हम सेलेक्ट कर लेते हैं। मान लीजिए हम यहाँ पर वीकली सेलेक्ट कर लेते हैं, यानी कि सप्ताह में एक बार इस व्यक्ति को पैसा ट्रांसफर करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए डेट सेलेक्ट करना है आपको, तो यहाँ पर आप कैलेंडर के आइकॉन पर डेट सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आप जो डेट से रिमाइंडर सेट करना चाहते हैं यहाँ पर वह डेट सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मान लीजिए हम चार तारीख से यह सेट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर चार तारीख सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद ओके पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर ऐड ए मैसेज, आप मैसेज में कुछ लिख भी सकते हैं, ये ऑप्शनल है, नहीं तो इसको छोड़ दीजिए। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर सेव पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं हमने जो यहाँ पर रिमाइंडर सेट किया है वह सेट हो चुका है। तो आप इस तरीका से यहाँ पर रिमाइंडर सेट कर सकते हैं। अब आप लोग कभी भी इस व्यक्ति को पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर पे पर क्लिक करके आसानी से पैसा ट्रांसफ़र कर पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों आपने जो यहाँ पर रिमाइंडर सेट किया है, आपको PhonePe ऐप में नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा कि आपको पैसा ट्रांसफ़र करना है। इसके अलावा आपके मोबाइल पर भी नोटिफिकेशन आता है PhonePe की तरफ से। यदि आप कभी भी रिमाइंडर को डिलीट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको फिर से जो भी व्यक्ति के लिए आपने रिमाइंडर सेट किया है वह यहाँ पर कॉन्टैक्ट को ओपन कर लेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करना है। इसके बाद आप यहाँ से मैनेज रिमाइंडर्स पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर देखिए डिलीट का आइकॉन दिया गया है, आप इस पर क्लिक करके डिलीट कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ से कंफर्म पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं यह रिमाइंडर डिलीट हो चुका है। तो इस तरीका से आप लोग रिमाइंडर को डिलीट भी कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर PhonePe की तरफ से जो भी नया अपडेट जारी किया गया है हमने आपको डिटेल में बता दिया है। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक जरूर कीजिएगा। फिर मिलता अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।